इन दिनों skill based education का चलन पढ़ता जा रहा है ऐसे में नागपुर शहर का vision group of institutions बारवी पास कर चुके चात्रों के लिए बहतर विकल्प बनता जा रहा है नागपुर शहर के उदरनगर इलाके में स्तित है vision group of institution जिसके founder है मंदार कडू vision group of institution बाचलर और वोकेशनल डिगरी प्रोग्राम के लिए नागपुर और आसपास के इलाकों में मशूर हो चुका है बाचलर और वोकेशनल डिगरी प्रोग्राम जो है वो completely skilled based डिगरी प्रोग्राम है इसमें 70% practical और 30% theoretical portion कवर किया जाता है जो industry की need है वो need को ध्यान में रबके यह course curriculum design किया गया है तो इस वज़े से क्या होता है कि employment जादा बढ़ सकता है इस वज़े से यह degree program जो है वो काफी helpful हो सकता है नापूर या विदरबकी students के लिए फूचर जो है वो industry education का ही है काफी जगा industry को requirement है जो skill candidate की requirement है तो मैं parents को यह अफिल करना चाता हूँ कि आप theoretical conventional degree के वज़ाए अगर आप skill based degree में जाता है तो आपके बच्चों के लिए एक बहतरीन career option होता है यकीन मानिए यही future है industry का बारवी पास कर चुके चात्रों के लिए vocational degree program बहतर विकल्प है इसके लिए minimum qualification जो है वो 12th industry में जैसा MCVC, Arts, Commerce, Science, कोई भी field के जो 12 plus 2, 10 plus 2 किये हुए जो students है वो इसमें enroll हो सकते हैं यह UGC approved degree program होने से one nation one certification इसका program रहता है bachelor's of vocational degree का nomenclature इसमें यूज किया है तो इसका authentication जो है वो बाकी other degree से equivalent है मंदार कडू का कहना है कि vocational degree program कर चुके चात्रों का industry में काफी demand है काफी industry में skill worker की requirement होती है तो skill को धैन में रखते हुए काफी industry हमको approach करती है तो यहाँ पे एक तरफ है कि जो unskilled students रहते हैं वो company में अच्छा performance नहीं दे पाते हैं इसी वज़े से industry जो है वो skill worker की requirement आज के date में कर रही है और वो skill देने का काम हमारे institution से company की requirement फूलफिल करने का काम हम provide कर रहे हैं vocational degree program की पढ़ाई के बाद चात्रों को नौकरी मिलने में काफी सहूलियत होती है बेसिकली कैसा vision group जो बंदो को training दे रहा है जो first year का theory knowledge है वो हमें बहुत help करता है उसके बाद उनका जो orientation इस चीज़ को लेके होता है उनका practical lab में study होता है सब कुछ उनको practical किये जाते है फिर उसके बाद जो हमारे तरफ जब internship के लिए आते है sir तो वो हमें एक trained professional मिल जाते है उन्हें polish करने के लिए हमें ज़्यादा time नहीं लगता है within six month वो बंदा पूरा train हो जाता है vision group के तरफ से हमें ये बहुत ज़्यादा help होती है sir बाकी जैसे आप engineering के students देखेंगे बाकी सब वो चार साल थहरी पड़ते है उसके बाद उन्हें tools के साथ उत्ता comfort level नहीं रहता है वो उतना comfortable नहीं रहता है machines पे work करने को बट first year से जो student का orientation ऐसा है तो वो maximum 6 मैने में हमारे हिसाब से mode हो जाता है vision group of institution में vocational degree program के लिए admission प्रक्रियाश शुरू हो गई है admission process भी start हो चुकी है academic session जो है वो August से April तक रहता है हर साल इसका जो enrollment होता है वो June या July से start हो जाता है अभी pandemic के चलते हुए थोड़ा ये process लेट हो गई है तो normally class जो है वो September या October से start होने वाले है और इसमें हमारे पास अभी be work in automobile, be work in agriculture, be work in food processing, be work in healthcare, be work in tourism and hospitality एसे कोर्स अभी उपलब्द है जिन में industrial education provide होता है